तो hello, good evening all of you. कैसे हैं भाई आप सभी लोग? शुरुआत करेंगे हमारी आज की current affairs की क्लास। समसामयिक घटनाओं के बारे में क्या-क्या जानने को मिलता है आज देखेंगे। फटाफट से आ जाइए तो सभी के सभी। मोहम्मद आदिल, गुड इवनिंग जी, गुड इवनिंग। चलिए शुरुआत करते हैं, देखते हैं आज क्या-क्या है current affairs की क्लास में नया, आज के दिन क्या-क्या देखने को मिला। ठीक है, सबसे पहले देख लें कि आज की current affairs की जो क्लास है वो किस किस के लिए है, टारगेटेड ऑडियंस कौन-कौन है आज की current affairs की क्लास में। तो आज की current affairs की क्लास के लिए टारगेटेड ऑडियंस जो है वो है वही यूपीएससी डिफेंस एस्पिरेंट्स जितने भी हैं वो सारे के सारे, SSC, CGL, CHSL, banking students, जितने भी टीचिंग एग्जाम के एस्पिरेंट्स होते हैं वो सब, और बाकी जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स होते हैं उन सब के एस्पिरेंट्स आज की क्लास के लिए टारगेटेड रहेंगे हमारे लिए। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं, देखते हैं current affairs में क्या-क्या जानने को मिलता है। लेकिन उससे पहले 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 आज का थॉट क्या है, आज का विचार क्या है। तो आज का विचार जो है वो कहता है education breeds confidence, confidence breeds hope and hope breeds peace. मतलब क्या हुआ भाई, शिक्षा जो होती है उससे आत्मविश्वास आता है, शिक्षा से आत्मविश्वास आता है, आत्मविश्वास से होप, आशाएं जगती है, और आशाओं से क्या आती है, अल्टीमेटली पीस आती है, शांति मिलती है या शांति आती है। तो यानी कि अगर आप कहीं पे शांति को प्रमोट करना चाहते हैं, शांति बढ़ाना चाहते हैं, तो शांति को बढ़ाने के लिए, शांति को बनाए रखने के लिए उस समाज का एडुकेटेड होना, उस समाज का शिक्षित होना बेहद जरूरी है, क्योंकि जो समाज शिक्षित होगा वही समाज पीसफुल होगा, वही समाज सबसे शांत समाज होगा, अराजकता कम होगी अगर लोग समझदार होंगे तो। जय हिंद दीपिका जी। चलिए तो आगे बढ़ेंगे, देखेंगे आज की नेशनल न्यूज क्या-क्या है, आज की राष्ट्रीय खबरें क्या-क्या है जो हमें जानने को मिलेंगी। राष्ट्रीय खबरों में, राष्ट्रीय खबरों पे आने से पहले आ गया है जी फिर से एक सवाल जी। सर सवाल बहुत पूछते हैं, सवाल पूछना बेहद जरूरी है क्योंकि इससे चीजें ज्यादा ढंग से याद होती हैं। सवाल ये है, इनमें से कौन सा राज्य, इनमें से कौन सा स्टेट ऐसा है जिसने हाल ही में पीएमएफबीवाई, प्रधानमंत्री, क्या है फुल फॉर्म, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना को रीजॉइन कर लिया है, दोबारा से ज्वाइन कर लिया है। Which state has recently rejoined the Pradhan Mantri Fasal Bima Yojana? And your options are, पहला ऑप्शन क्या वेस्ट बंगाल है, क्या पश्चिम बंगाल है, राजस्थान है, बिहार है या आंध्र प्रदेश है? जल्दी से बताइए। Good evening Shilpa ji, good evening Shyamashree. चलिए बताइए इनमें से कौन सा ऐसा स्टेट है जिसने प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना को दोबारा से ज्वाइन किया है? ऑप्शन ए नहीं जी, ए ऑप्शन नहीं है। और फटाफट देखना चाहते हैं हम, आप सभी के उत्तर देखना चाहते हैं। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, जल्दी से बताइए। कोशिश कीजिए, गलत बताइए लेकिन कोशिश कीजिए, याद रहेंगी चीजें आगे जाकर के आपको। चलिए तो देखते हैं सही उत्तर क्या है और न्यूज क्या थी, खबर क्या थी इससे जुड़ी हुई। तो खबर ये रही, बुलेटिन ये रही आपके सामने। बुलेटिन ये थी कि आंध्र प्रदेश ने प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना को फिर से ज्वाइन कर लिया है या ज्वाइन करेगा, ऐसा आंध्र प्रदेश के जो सीएम है, आंध्र प्रदेश के जो चीफ मिनिस्टर हैं, मुख्यमंत्री हैं, क्या नाम है आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री का? Shri Y S Jaganmohan Reddy, Y S Jagan Mohan Reddy नाम है जी, ठीक है। वाई एस जगमोहन रेड्डी या जगनमोहन रेड्डी, उनका ऐसा कहना है कि आंध्र प्रदेश ने यह फैसला किया है कि वो प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना जो है उसको फिर से ज्वाइन कर लेगा। देखिए बीच-बीच में कई सारे स्टेट्स ने प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना को छोड़ दिया था क्योंकि सिमिलर योजनाएं उनकी स्टेट में चल रही थी, ऐसा कहें या ऐसा कहें कि वो प्रधानमंत्री जी के नाम से कुछ योजनाओं को स्टार्ट नहीं करना चाहते थे, इस वजह से उन्होंने ज्वाइन नहीं किया था, ऑप्ट आउट हो रखे थे। हाल ही में अभी और भी ऐसे प्रदेश हैं और ऐसे राज्य हैं और ऐसे स्टेट्स हैं जिन्होंने ज्वाइन नहीं कर रखा है, जिसमें बिहार वगैरह शामिल है, ठीक है। लेकिन आंध्र प्रदेश ने कहा है कि फिर से इसे ज्वाइन किया जाएगा प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना को। क्यों फिर से ज्वाइन किया जाएगा? क्योंकि बहुत अच्छी और महत्वाकांक्षा, महत्वाकांक्षी योजना है, ठीक है। सीमा, क्लास शुरू होकर कहां से जी? अब भी शुरू हुई है, सही टाइम पे आए हैं लगभग आप, अभी स्टार्ट ही हुई है क्लास। यहां लिख देते हैं इनका नाम, आंध्र प्रदेश के सीएम का नाम क्या है? वाई एस जगन मोहन रेड्डी। पहली ही न्यूज देख रहे हैं हम, ये फर्स्ट न्यूज है, ठीक है, अभी स्टार्ट हुई है। वाई एस जगमोहन रेड्डी, हाँ जी दीपिका जी सही कहा आपने, वाई एस जगमोहन रेड्डी नाम है। चलिए आगे बढ़ेंगे और देखेंगे अगली न्यूज को। अगली न्यूज से पहले आ चुका है क्वेश्चन जो पिछली न्यूज से जुड़ा हुआ है। और क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन क्या कहता है? क्वेश्चन कहता है प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना PMFBY was launched in the year. किस साल में प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना को लॉन्च किया गया था? किस साल में लॉन्च हुई थी? क्या 2001 में लॉन्च हुई थी क्या जी, 2010 में, 15 में या 2016 में? जल्दी से बताइए किस साल प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना को लॉन्च किया गया था? किस साल लॉन्च किया गया था पीएम फसल बीमा योजना को, पीएमएफबीवाई को? बताएं जल्दी से। हाँ जी, डेली इसी टाइम होती है क्लास, डेली क्लास का टाइमिंग यही है, रोज पांच बजे क्लास स्टार्ट हो जाती है, कभी कभार थोड़ा बहुत लेट हो जाते हैं, लेकिन क्लास लगभग इसी समय स्टार्ट हो जाती है। और अब से मंडे से फ्राइडे तक क्लास रहेगी, मंडे से फ्राइडे तक डेली पांच बजे क्लास चलेगी, ठीक है, current affairs की। सी सी सी, हाँ जी, बहुत लोगों के आंसर हैं सी, लेकिन दुर्भाग्यवश आप गलत हैं। क्यों गलत हैं वो अभी पता चलेगा आपको जी। ये देखिए, ये रही प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के ऊपर कुछ बेसिक बातें। क्या है प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना? 2016 में स्टार्ट की गई। कब स्टार्ट की गई? 2016 में लॉन्च किया गया था इसको। क्या है ये? एक इंश्योरेंस सर्विस है, ठीक है, इंश्योरेंस सर्विस है ये। और ये सर्विस किसको दी जाती है? फार्मर्स को दी जाती है, जो किसके ऊपर दी जाती है? उनकी यील्ड्स के ऊपर, उनकी उपज के ऊपर ये इंश्योरेंस दिया जाता है फार्मर्स को, ठीक है। इंश्योरेंस कवरेज और फाइनेंशियल सपोर्ट देती है किसानों को। कब देती है? अगर क्रॉप फेल हो गई है, अगर फसल फेल हो गई है। किस कारण से फेल हो गई है? नेचुरल कैलेमिटीज, प्राकृतिक आपदाओं के कारण। अगर किसी प्राकृतिक आपदा के कारण फसल फेल हो गई है तो उस लॉस से, उस नुकसान से किसानों को बचाती है ये इंश्योरेंस योजना, ये बीमा योजना। नाम क्या है? प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना। किस साल लॉन्च हुई? 2016 में लॉन्च हुई, याद रखिएगा। अब इसमें भी दो तीन प्रीमियम भरने पड़ते हैं। कितने प्रीमियम भरने पड़ते हैं फटाफट देखें।
दो परसेंट खारिफ के लिए देना पड़ेगा। सम इंश्योर्ड में प्रीमियम कितना भरना पड़ेगा देखिए, दो परसेंट खारिफ के लिए, डेढ़ परसेंट रबी के लिए और पांच परसेंट एनुअल कॉमर्शियल और हॉर्टिकल्चरल क्रॉप्स के लिए। खारिफ फसलों के लिए दो परसेंट, डेढ़ परसेंट रबी फसलों के लिए और पांच परसेंट एनुअल कॉमर्शियल और हॉर्टिकल्चरल क्रॉप्स के लिए। भाई खारिफ फसलें क्या होती हैं और रबी फसलें क्या होती हैं? ठीक है, खारिफ फसलें क्या हैं और रबी फसलें क्या हैं, ये आप लोग हमें बताएंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्लास तक, मंडे तक ये प्रिपेयर करके रखिएगा। हम पूछेंगे आपसे कि खारिफ फसलें कौन सी हैं और कब बोई जाती हैं और रबी फसलें कौन सी हैं और कब कल्टीवेट की जाती हैं। ठीक है, चलिए, हाँ जी, पांच दिन बहुत है, हाँ जी हमें पता है <laughs> जी, इसीलिए इसीलिए हमने ऐसा किया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगले न्यूज से पहले, अगले समाचार से पहले जी पेश हो चुका है आपके सामने प्रश्न। प्रश्न क्या है? श्रावणी मेला, क्या नाम है? श्रावणी मेला ये किस स्टेट में, किस राज्य में मनाया जाता है? Shravani Mela is celebrated in which of the following states? Please answer. Your options are number one Gujarat में मनाया जाता है, नंबर टू हरियाणा में मनाया जाता है, थ्री त्रिपुरा में मनाया जाता है या झारखंड में मनाया जाता है। कहां मनाया जाता है श्रावणी मेला? जल्दी से बताएं। प्रीवियस क्लास का कैसे पता चलेगा जी? आप प्लेलिस्ट में जाएं, Entrance Wizard की प्लेलिस्ट में जाएं और उस प्लेलिस्ट में आपको current affairs मिलेंगे। प्लेलिस्ट में आपको current affairs मिलेंगे और current affairs की अब तक आठवीं क्लास चल रही है, ये एट्थ क्लास है, सात क्लासेस हो चुकी हैं। ठीक है, वो सातों की सातों क्लासेस आपको वहां पे मिल जाएंगी। ठीक है जी, नहीं जी नहीं, ऑप्शंस गलत हैं। थोड़े दिनों पहले त्रिपुरा का नाम आया था तो आपने त्रिपुरा ही बता दिया। त्रिपुरा के अंदर तो खर्ची मेला, खर्ची मेला मनाया जाता है। क्या मनाया जाता है? खर्ची, खर्ची या खारची फेस्टिवल जो है वो मनाया जाता है त्रिपुरा में। कौन मनाता है खारची मेला? खारची मेला त्रिपुरा के हिंदू ट्राइबल्स, हिंदू आदिवासी मनाते हैं। मैंने बताया था कि इसके अंदर चौदह देवी देवताओं की पूजा की जाती है। ठीक है, खारची मेला त्रिपुरा के हिंदू आदिवासी मनाते हैं। कहाँ का है? त्रिपुरा का है खारची। श्रावणी कहाँ का है? तो श्रावणी, आहा हा, डी आ गया है ऑप्शन लोगों का। चलिए भाई देख लेते हैं। तो ये रहा जी श्रावणी मेला।
बाबा बैद्यनाथ टेंपल है, बाबा बैद्यनाथ का मंदिर है, कहाँ है? देवघर में। देवघर कहाँ पे है? झारखंड में। अब भी थोड़े दिनों पहले की न्यूज है। देवघर झारखंड के अंदर बाबा बैद्यनाथ मंदिर में लगता है। क्या लगता है? श्रावणी मेला लगता है। क्या लगता है? श्रावणी मेला लगता है। और ये जो बाबा बैद्यनाथ मंदिर है ये बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक है। भाई टोटल बारह ज्योतिर्लिंग है ना भारत में, है या नहीं है? उनमें से एक ज्योतिर्लिंग कौन सा है? बाबा बैद्यनाथ मंदिर का। ठीक है, पूरे बारह ज्योतिर्लिंग आपको याद करा देंगे, ठीक है, लेकिन अगली क्लास में बताएंगे। जब तक थोड़ा थोड़ा होमवर्क आप लोग भी कीजिए, आप लोग भी अपनी तरफ से थोड़ा पढ़ा कीजिए, ठीक है। हम तो बताएंगे ही आपको, हमें क्या है, एक स्लाइड लगा करके आपको समझाना है, ठीक है, हम तो समझा देंगे। थोड़ी अपनी तरफ से मेहनत कीजिए, बारह ज्योतिर्लिंग पढ़िए, ठीक है, कौन कौन से थे हम आपको बताएंगे नेक्स्ट क्लास में। चलिए, तो बाबा बैद्यनाथ मंदिर कहाँ पे है? देवघर झारखंड में है। अब आप हमें ये याद कराइए, थोड़े दिनों पहले देवघर का नाम क्यों आया था? क्यों आया था थोड़े दिनों पहले देवघर का नाम? राधिका चौधरी हेलो जी, देवघर का नाम क्यों आया था जल्दी से बताएं। थोड़े दिनों पहले देवघर का नाम सुना था आप लोगों ने या नहीं सुना था? सुना था ना देवघर का नाम। तो देवघर का नाम क्यों आया था इतना ज्यादा समाचार में? देवघर का नाम क्यों था? थोड़े दिनों पहले प्रधानमंत्री जी गए थे। हाँ जी, थोड़े दिनों पहले प्रधानमंत्री गए थे, बताया था मैंने देवघर में। देवघर में देवघर एयरपोर्ट, देवघर एयरपोर्ट का शिलान्यास किया था, देवघर एयरपोर्ट इनॉग्रेट किया था। और क्या इनॉग्रेट किया था? एक एम्स बनाया था वहां पे, All India Institute of Medical Sciences, उसका भी शिलान्यास करने प्रधानमंत्री मोदी जी झारखंड के देवघर में गए थे। कोई बात नहीं जी, आपने पुरानी क्लास नहीं देखी, कोई बात नहीं। चलिए आगे बढ़ते हैं। एयरपोर्ट बिल्ड बाय पीएम नहीं होता है, एयरपोर्ट इनॉग्रेटेड बाय पीएम होता है। प्रधानमंत्री जी ने बनाया नहीं है, प्रधानमंत्री जी ने उसको, उसका शिलान्यास किया है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे। रिपोर्ट्स एंड इंडिसेस देखें, रिपोर्ट्स एंड इंडिसेस में कुछ है क्या? हाँ जी, रिपोर्ट्स एंड इंडिसेस में है। क्या है रिपोर्ट्स एंड इंडिसेस में? उससे पहले एक प्रश्न, प्रश्न बहुत पूछे जाते हैं और प्रश्न ये रहा, global gender gap index, Hindi English में यही है, ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स लैंगिक समानता को बताता है, लैंगिक असमानता को बताता है। क्या बताता है? लैंगिक असमानता।
ठीक है, जेंडर गैप को बताता है ये इंडेक्स। ये कौन रिलीज करता है, या इसको किसने रिलीज किया है? क्या वर्ल्ड बैंक ने किया है? इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, क्या है full form? International labour organisation, international labour organisation, क्या इसने किया है? या फिर आईएमएफ, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, क्या फुल फॉर्म है? इंटरनेशनल, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, क्या इसने किया है क्या जी? या फिर WEF, world economic forum, world economic forum, किसने किया है ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स को रिलीज? इनमें से किसने किया है जल्दी से बताएं। World bank, international labour organisation, IMF या डब्ल्यूईएफ? जल्दी से। सी, सी, नहीं जी, नहीं नहीं नहीं, ऐसे काम नहीं चलेगा, पढ़ना पड़ेगा। क्या पढ़ना पड़ेगा हम बताते हैं जी, क्या पढ़ना पड़ेगा। पढ़ना पड़ेगा global gender gap index. Global gender gap index को रिलीज करते हैं वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम। कौन रिलीज करता है? वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम जो है उसने ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स को रिलीज किया है। क्या है ये? इसके अंदर भारत का जो रैंक आया है वो आया है 135 आउट ऑफ 146 कंट्रीज, 146 देशों में से 135वां स्थान भारत ने हासिल किया है। ठीक है, पिछली साल से थोड़ा बढ़ा है, पिछली साल से थोड़ा अच्छा हुआ है। पिछली साल कितना था? 140 था। कितने में से था? 156 में से। 140th रैंक थी पिछली बार आउट ऑफ 156 कंट्रीज। अब कितनी है? 135, 135 आउट ऑफ 146 कंट्रीज। याद रखिएगा ये इंडिया का रैंक कहां आ रहा है। ठीक है, पैरामीटर्स, इसके मानक क्या-क्या हैं, इसमें क्या-क्या मानक लिए जाते हैं, पैरामीटर्स क्या-क्या लिए जाते हैं। पॉलिटिकल एम्पावरमेंट, राजनीतिक तौर पे कितनी एम्पावरमेंट है उस कंट्री पे ये देखा जाता है, किसकी? वुमेन और मैन के बीच में, ठीक है, मेल और फीमेल के बीच में देखा जाता है। पॉलिटिकल एम्पावरमेंट कैसी है। इकोनॉमिक पार्टिसिपेशन, आर्थिक पार्टिसिपेशन कैसा है, आर्थिक गतिविधियों में कितने तो मेल शामिल है, कितनी उम-, कितनी फीमेल शामिल है। सिमिलरली अपॉर्चुनिटी, अवसर जो है वो कितने दिए जा रहे हैं, ठीक है, कैसे अवसर, आर्थिक अवसर ही है। एजुकेशनल अटेनमेंट, शिक्षा के तौर पे मेल्स ज्यादा शिक्षित हैं या फीमेल ज्यादा शिक्षित हैं? वैसे तो फीमेल ज्यादा शिक्षित हैं, देखने में आ ही रही है ये चीज। हेल्थ एंड सर्वाइवल, स्वास्थ्य के रूप में या स्वास्थ्य की तर्ज पर मेल्स ज्यादा इम्प्रूव्ड हैं या फिर फीमेल्स ज्यादा इम्प्रूव्ड हैं, इन सबको देखा जाता है। ये मानक है। किसके मानक है? ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स के। ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स क्या बताता है? जेंडर गैप को बताता है, लैंगिक असमानता को बताता है, जेंडर इनइक्वालिटी को बताता है। ठीक है, आइसलैंड की फर्स्ट पोजीशन आई है। आइसलैंड की पोजीशन कौन सी है भैया? फर्स्ट पोजीशन है आइसलैंड की, सबसे ऊपर। पहले भी यही था और अब भी यही है। पिछली बार जब इंडेक्स रिलीज हुआ था तब भी आइसलैंड था और आज भी आइसलैंड है। World's most gender equal country, सबसे ज्यादा लैंगिक समानता यहीं पे है। कहां पे है? आइसलैंड में है। उसके अलावा फिनलैंड, नॉर्वे, न्यूजीलैंड और स्वीडन टॉप फाइव आते हैं। कौन कौन? फिनलैंड, नॉर्वे, न्यूजीलैंड और स्वीडन। अफगानिस्तान जो है वर्स्ट परफॉर्मिंग है, वो तो बताने की जरूरत नहीं है। अफगानिस्तान जो है वर्स्ट परफॉर्मिंग कंट्री है, सबसे ज्यादा लैंगिक असमानता अफगानिस्तान में ही है। जो सबसे ज्यादा देखा जाए ना, जो लैंगिक असमानता की प्रॉब्लम है ना, वो साउथ एशिया में ही देखने को मिलती है। ठीक है, दक्षिण एशिया में जितनी भी कंट्रीज आती हैं, दक्षिण एशिया में कौन कौन सी कंट्रीज आती हैं आपकी? एक तो इंडिया आ ही जाता है, देख लीजिए पीछे ही है, हम आगे नहीं है, 135 हैं। अफगानिस्तान तो वर्स्ट परफॉर्मिंग आ ही गई, पाकिस्तान भी इसके अंदर आ जाता है, चाइना में भी ये प्रॉब्लम कम नहीं है कि पुरुषों को ज्यादा महत्व दिया जाता है। और उसके अलावा बांग्लादेश में भी लगभग लगभग यही हाल है। साउथ एशिया के अंदर जो जो कंट्रीज हैं उन सभी कंट्रीज के अंदर लैंगिक असमानता बहुत ज्यादा है, मान के चलिए। ठीक है, श्रीलंका थोड़ा सा बेहतर हो सकता है, बाकियों में ऐसे हाल नहीं है। बर्मा ले लीजिए, म्यांमार, ठीक है, साउथ एशिया में, दक्षिण एशिया में जितनी भी कंट्रीज हैं उनमें लैंगिक असमानता ज्यादा ही मिलेगी, क्योंकि यहाँ पे पुरुषों को, मेल्स को ज्यादा महत्व दिया जाता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के ऊपर है क्वेश्चन। ठीक है, अभी पढ़ा था ना कि ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स कौन देता है? वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम देता है। तो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम जो है उसकी स्थापना कब हुई थी, कब बना था वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम? ऑप्शंस 1971 में, 2009 में, 1944 में या 2001 में? बताइए कब बना था वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम? जल्दी से जल्दी से बताइए, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम जो है उसकी स्थापना कब हुई थी? हम बैठे हैं जी। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की स्थापना कब हुई थी? लाइक का बटन दबा दीजिएगा अगर आपको क्लास क्लास अच्छी लग रही है तो, ठीक है, शर्माइएगा नहीं। प्रश्न का उत्तर दीजिए, लाइक का बटन दबाइए और पूरी क्लास देख करके जाइए। बाद में भी नहीं देखनी है, अभी देखनी है।
डी। और कौन है भाई, जल्दी से बताएं। सबसे ज्यादा कहां देखने को मिले? गुड इवनिंग सूरज भान जी, गुड इवनिंग। इस प्रश्न का उत्तर दें हमें कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम जो है वो कब बना था, कब फॉर्म हुआ था? 1971 में, 2009 में, 1944 में या 2001 में? 1971 में, 2009 में, 1944 में या 2001 में? एक डी। नहीं जी, आंसर ये नहीं है। अब जरा देखते चलिए मेरे साथ, फटाफट दो तीन ऑर्गेनाइजेशन याद हो जाएंगी। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम तो जो है आपका डब्ल्यू ई एफ जो है, ये वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ये तो बना था 1971 में। कब बना था? 1971 में। जिस साल बांग्लादेश वॉर हुई थी ना, बांग्लादेश युद्ध हुआ था, उस साल क्या बना? World economic forum. याद रखिए, चीजों को दो तीन से कनेक्ट करके याद रखेंगे, बिल्कुल याद होगा। 2009, 2009 में ब्रिक्स की स्थापना हुई थी। उस समय ब्रिक था। ब्रिक ऑर्गेनाइजेशन का नाम सुना है आपने? ब्रिक के अंदर कौन कौन से आते हैं देश? ब्राजील, इंडिया, भारत, आर है ना, बी आर, पहले रशिया ले लेते हैं। रशिया जो यूक्रेन से युद्ध कर रहा है, इंडिया, भारत, हमारा देश भारत महान, चाइना, और बाद में इसके अंदर साउथ अफ्रीका जुड़ गया। बाद में इसके अंदर साउथ अफ्रीका जुड़ा, बाद में जुड़ा, ठीक है। और बाद में जब साउथ अफ्रीका जुड़ा तो इसका नाम चेंज हो गया, इसका नामांकरण चेंज हो गया, क्या हो गया फिर ये ब्रिक्स से ब्रिक्स हो गया, ठीक है। 2009 में क्या बना था? ब्रिक बना था, जो कि बाद में ब्रिक्स हो चुका था, ठीक है। आगे देखिए 1944, 1944, 1944 में आईएमएफ की स्थापना हुई थी। आईएमएफ यानी international monetary fund, international monetary fund, ठीक है। आईएमएफ की स्थापना कब हुई थी? आईएमएफ की जो स्थापना है वो हुई थी आपकी 1944, 1944 में। द्वितीय विश्व युद्ध खत्म होने से पहले ही, लगभग खत्म हो ही गया था लगभग मानिए, ठीक है। ब्रेटन वुड्स इंस्टीट्यूशन इनका नाम था, जिसके अंदर इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड की स्थापना हुई थी, आईएमएफ की, ठीक है। हाँ जी बिल्कुल सही कहा, Brazil, India, Russia, China, South Africa बाद में। हाँ जी मनीषा जी, दीपिका जी, बिल्कुल सही कहा, बिल्कुल सही कहा। चलिए 2001 में बना था एससीओ। एससीओ माने शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन।
शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन है। शंघाई है तो इसका मतलब चाइना का मेन रोल इस ऑर्गेनाइजेशन में रहता ही होगा। वैसे हालांकि आज तो आजकल ये देखा जाता है कि लगभग जितनी भी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है उनके अंदर चाइना का एक महत्वपूर्ण रोल होता ही है, क्योंकि आर्थिक रूप से संपन्न हो चुका है काफी चाइना, ठीक है, मिलिटरीली भी है, सैन्य रूप से भी है, ठीक है। तो उन्नीस सौ इकहत्तर, नाइनटीन सेवेंटी वन में वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, जिस साल बांग्लादेश युद्ध हुआ था, 2009 के अंदर ब्रिक बना, ब्राजील, रशिया, इंडिया, चाइना, बाद में साउथ अफ्रीका ऐड होकर के किस में कन्वर्ट हो गया, ब्रिक्स में कन्वर्ट हो गया। 1944 द्वितीय विश्व युद्ध खत्म हुआ ही था लगभग, तो आईएमएफ इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड बन गया। ब्रेटन वुड्स इंस्टीट्यूशन के तहत बना था ये, ट्विन इंस्टीट्यूशंस थे, दो थे। और 2001 के अंदर क्या बना, शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन एससीओ बना था। हाँ जी बिल्कुल दीक्षावत जी। चलिए समझ में आ गया जी, याद हो गए हैं, एक ही क्वेश्चन में देखिए कितने याद करा दिए। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम डब्ल्यूईएफ के बारे में क्या-क्या जानने को मिलता है। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन, अंतरराष्ट्रीय ऑर्गेनाइजेशन है। पब्लिक प्राइवेट कोऑपरेशन यहाँ पे होता है, यानी पब्लिक यानी कि यहाँ पे गवर्नमेंट के रिप्रेजेंटेटिव्स भी मिलते हैं, प्राइवेट यानी कि जितनी भी प्राइवेट कंपनीज हैं उनके भी लोग यहाँ पे आते हैं, यानी पब्लिक प्राइवेट कोऑपरेशन यहाँ पे होता है। बाकी जर्नलिस्ट वगैरह और जितने भी बुद्धिवेत्ता लोग हैं वो सब तो आएंगे ही, ठीक है। कब बना था? 1971 में बड़ा बना था, याद रखिएगा 1971 में बना था, 1971 में। नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है, किसी के प्रॉफिट के लिए काम नहीं करती, दुनिया के भले के लिए काम करती है। जिनेवा स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर है, ठीक है। हेडक्वार्टर एच क्यू कहां पे है इसका? जिनेवा स्विट्जरलैंड के अंदर ही है, ठीक है। इसके फाउंडर, इसके संस्थापक जो हैं वही इसके एग्जीक्यूटिव चेयरमैन भी हैं। क्या नाम है? प्रोफेसर क्लाउस श्वाब। क्या नाम है? Professor Klaus Schwab. Professor Klaus Schwab जो हैं वो इसके संस्थापक भी हैं और इसके चेयरमैन भी हैं, ठीक है। चलिए अब कौन कौन सी रिपोर्ट्स पेश करती है ये, ये बहुत इंपॉर्टेंट है भाई। कौन कौन सी रिपोर्ट्स आईएमएफ पेश करती है? एक आता है ग्लोबल कॉम्पिटिटिवनेस रिपोर्ट, आईएमएफ के द्वारा ही निकाली जाती है। एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स, ये भी आईएमएफ ही निकालती है। Global information technology report, global IT report, ये भी वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ही निकालती है। किसके साथ मिलके? इंसीड नाम की एक ऑर्गेनाइजेशन है, एक संस्था है इंसीड, और कॉर्नेल यूनिवर्सिटी, कॉर्नेल यूनिवर्सिटी और इंसीड के साथ मिलके world economic forum global IT report निकालती है।
ग्लोबल रिस्क रिपोर्ट निकालती है, और क्या रिलीज करती है? Global travel and tourism report भी रिलीज करती है। तो कौन कौन सी रिपोर्ट्स हैं जो कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम रिलीज करती है? फटाफट, global competitiveness report, energy transition index, global IT report, global risk report और global travel and tourism report भी निकालती है। ठीक है भाई, क्लियर है, समझ में आया? चलिए आगे बढ़ेंगे। अब अर्थव्यवस्था या बैंकिंग से जुड़ी हुई खबरें देख लेते हैं फटाफट से कि क्या-क्या है अर्थव्यवस्था या बैंकिंग से रिलेटेड न्यूज आज हमारे पास क्या देखने को मिलेंगी। सबसे पहला भाई, यूरो जो है वो गिर गया है, यूरो की कीमत कम हो गई है और एक डॉलर के बराबर हो गया है। किसके बराबर हो गया है? एक डॉलर के बराबर हो गया है। पहले यूरो जो था वो ताकतवर था, यानी ज्यादा डॉलर देने पड़ते थे एक यूरो को लेने के लिए। जैसे कि हमको एक डॉलर को खरीदने के लिए ज्यादा रुपए देने पड़ते हैं या नहीं देने पड़ते हैं? रुपए की कीमत जो है डॉलर के मुकाबले कम है ना, तो ज्यादा रुपए देने पड़ते हैं। जबकि पह-, पहले क्या था, इसी तरह से यूरो को खरीदने के लिए ज्यादा डॉलर देने पड़ते थे, लेकिन अब किसमें आ गया है? पैरिटी में आ गया है। पैरिटी का मतलब एक डॉलर के बराबर एक यूरो हो चुका है। ठीक है, दूसरी बार हुआ है ऐसा, दूसरी बार ऐसा हुआ है कि रुपया, ये यूरो गिरा है। ठीक है, ये यूरो है वो दूसरी बार गिरा है, यूरो दूसरी बार गिरा है। इससे पहले कब गिरा था? 2002 में। अब कब गिरा है? 2022 में। ठीक है, 2002 में गिरा था, अब 2022 में गिरा था, गिरा है। ये वीकनिंग है, जो कमजोर हुआ है ना यूरो, ये बताता है कि जो इन्वेस्टर्स हैं वो यूरोजोन से अपना पैसा बाहर निकाल रहे हैं, यूरोजोन से अपना पैसा बाहर निकाल रहे हैं। उसका मेन रीजन आपको पहले भी बता चुका हूं मैं कि जो यूएस का फेडरल बैंक है, जो हम यूरो, यूरो यूएस जो है, यूनाइटेड स्टेट्स अमेरिका, उसका जो सेंट्रल केंद्रीय बैंक है उसका, जैसे हमारे पास आरबीआई है, उसके पास क्या है? फेडरल बैंक। उस फेडरल बैंक ने क्या है, अपनी इंटरेस्ट रेट्स, अपनी ब्याज दर बढ़ा दी है। ब्याज दर क्या कर रखी है? बढ़ा दी है। जब इसने ब्याज दर बढ़ा दी है तो यूएस के जितने भी लोगों ने बाहर पैसा लगा रखा था वो अपना पैसा उठा उठा के यूएस के अंदर लेकर के आ रहे हैं, और यूएस मज-, यूएस डॉलर जो है वो मजबूत होता चला जा रहा है क्योंकि बाकी कंट्रीज से जा चुका है। मार्केट में डॉलर है कम और डॉलर है कम तो मजबूत हो जाएगा। और दूसरी करेंसीज, जितनी भी दुनिया की करेंसीज है उन सब पे फर्क पड़ रहा है। वो सारी की सारी करेंसीज कैसी हो रही हैं? कमजोर हो रही हैं। रुपया भी तो कमजोर हुआ, थोड़े दिन पहले मैंने आपको बताया था रुपए की कीमत गिरी है, अब यूरो की भी कीमत गिरी है। यूरो जो करेंसी है, यूरो जो मुद्रा है, पूरे के पूरे यूरोप के अंदर चलती है। ठीक है, कारण और क्या-क्या है इसके, जरा फटाफट देखते हैं।
इसके कारण जो है वो है, एक तो ये कि एनर्जी क्राइसिस हो रखा है रशिया यूक्रेन वॉर के कारण, रशिया और यूक्रेन में वॉर हो रखी है, इस वजह से रशिया क्या है, तेल नहीं पहुँचा पा रहा। और वीकनेस, कमजोरी आ रखी है यूरोपियन इकोनॉमी के अंदर। जो यूरोपियन अर्थव्यवस्था है वो अपने आप में कमजोर हो रखी है। क्यों? ब्रिटेन बाहर जा चुका है, इतना उत्पादन हो नहीं पा रहा, जो इंटरनल समस्या, आंतरिक समस्याएँ होंगी। और मॉनेटरी पॉलिसी को लेकर के जो रिस्पॉन्स है ना इन्वेस्टर्स का, जो पैसा लगाते हैं उनका रिस्पॉन्स, रिस्पॉन्स कैसा? क्योंकि यूएस फेडरल बैंक ने क्या किया, ब्याज दरें बढ़ा दी। यूएस फेडरल बैंक ने ब्याज दरें बढ़ा दी, तो जो यूएस के लोग जो थे जिन्होंने पैसा बाहर लगा रखा था, अपना पैसा बाहर लगा रखा था, वो सब अपना पैसा उठा उठा के कहां लेकर के आ रहे हैं, यूएस के अंदर वापस लेकर के आ रहे हैं। कारण जान लिया हमने क्यों यूरो कमजोर हुआ है। पहला क्या था, एनर्जी क्राइसिस, ऊर्जा के क्षेत्र में क्राइसिस आ रखा है क्योंकि रशिया और यूक्रेन में वॉर हो रखी है भाई, रशिया तेल पहुँचा नहीं रहा उन सब कंट्रीज को जो यूक्रेन की मदद कर रहे हैं, यूरोप भी यूक्रेन की मदद कर रहा है इसलिए उसको भी नहीं दे रहा। यूरोपियन इकोनॉमी की आंतरिक समस्याएँ, यूरोपियन आर्थिक व्यवस्था जो है उसकी आंतरिक समस्याएँ दूसरा कारण है। और तीसरा मॉनेटरी पॉलिसी जो मौद्रिक व्यवस्था का कारण है, जो मैंने आपको समझाया है यूएस वाला। ठीक है, क्लियर है सर? जब करेंसी कम होती है तब सिक्कों के सिक्कों के वजन कम क्यों होते हैं? क्या सिक्कों के वजन कोई कम नहीं होते करेंसी कमजोर होने पर? ये किसने बता दिया आपको? चलिए आगे देखते हैं। क्वेश्चन है आप लोगों के पास, which one of the following is not a part of index of eight core industries. जो आठ कोर इंडस्ट्रीज हैं, आठ कोर इंडस्ट्रीज हैं, इन आठ कोर इंडस्ट्रीज के अंदर इनमें से कौन सी इंडस्ट्री नहीं आती? जल्दी से बताइए, इनमें से कौन सी इंडस्ट्री जो है एट कोर इंडस्ट्रीज में नहीं आती है? कौन कौन सी है भाई? नेचुरल गैस नहीं आती है क्या? फर्टिलाइजर्स नहीं आता है क्या? कोल नहीं आता है या कॉटन नहीं आता है? आठ कोर इंडस्ट्रीज जो होती हैं उनमें से इनमें से कौन सी नहीं आती है? ठीक है, आठ कोर इंडस्ट्रीज है इंडिया के अंदर, उन आठ कोर इंडस्ट्री के सेक्टर्स में इनमें से कौन सा सेक्टर नहीं आता है? जल्दी बताइए। डी, बहुत बढ़िया, very good, very good Shilpa ji. और जल्दी बताएँ। चलिए देखते हैं क्या है। एट कोर इंडस्ट्रीज की बात कर रहे हैं तो न्यूज ये थी, खबर क्या थी हमारे पास? खबर ये थी भाई इंडस्ट्री आउटपुट सामने आया है। आउटपुट ये सामने आया है कि जो माइनिंग खनिज का क्षेत्र है वो दस पॉइंट दस दशमलव नौ प्रतिशत, टेन पॉइंट नाइन परसेंट के उछाल पे है। और इलेक्ट्रिसिटी सेक्टर जो है, बिजली सेक्टर जो है वो कितना है, कितना बढ़ गया है, 23.5% इंक्रीज आया है उसके अंदर।
तेईस दशमलव पांच प्रतिशत बढ़ावा देखने को मिला है। किसमें? इलेक्ट्रिसिटी सेक्टर में। और माइनिंग आउटपुट कितना पहुंच गया? टेन पॉइंट नाइन परसेंट बढ़ा है, ठीक है। अब इसके अंदर एट कोर इंडस्ट्रीज की बात होती है, आठ कोर इंडस्ट्रीज की बात होती है। नहीं जी, बी नहीं होगा, डी है आंसर इसका। आठ कोर इंडस्ट्रीज जो है वो कौन-कौन सी आती है? एक तो होती है इलेक्ट्रिसिटी, ऊर्जा, दूसरी होती है स्टील, तीसरी होती है रिफाइनरी प्रोडक्ट, भाई पेट्रोल वगैरह ये सब रिफाइन होते हैं या नहीं होते, ये आते हैं। एक, एक आता है क्रूड ऑयल, ठीक है, एक आता है कोल, कोयला, एक आती है सीमेंट, एक है नेचुरल गैस एंड फर्टिलाइजर्स, ठीक है। वापस बताऊं कौन कौन सी आठ है? इलेक्ट्रिसिटी है, स्टील है, रिफाइनरी प्रोडक्ट्स हैं, क्रूड ऑयल है, कोल, फर्टिलाइजर्स, नेचुरल गैस और सीमेंट। ये आठ में नहीं, आठ में आती हैं, कॉटन नहीं आता था, ठीक है, कॉटन था, कॉटन नहीं आता आठ में, ये सब आती हैं, ठीक है, याद रखिएगा इस बात को। खैर ये किस कितना बना, बनाती हैं, जितना भी आईआईपी पढ़ा था हमने, याद आ रहा है आपको, इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन, क्या? इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन, जो उत्पादन का इंडेक्स है उसका चालीस परसेंट से भी ज्यादा, ये उत्पादन का जो इंडेक्स है उसके चालीस परसेंट से भी ज्यादा ये आठ कोर इंडस्ट्रीज बनाती हैं, ठीक है। इसलिए ये आठ कोर इंडस्ट्रीज भारत के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। उत्पादन का जो इंडेक्स रिलीज होता है, जिसकी बात हाल ही में हमने थोड़े दिनों पहले करी है, उनमें से ये आठ इंडस्ट्रीज चालीस प्रतिशत से भी ज्यादा वैल्यू रखती हैं, इसलिए ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यहाँ पे भी आपको दिखा रखा है कि कितना वेटेज होता है, कितना वेटेज होता है, ठीक है। कोल का दस प्रतिशत होता है, क्रूड ऑयल का आठ परसेंट। खैर इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट तो है नहीं, बस इसमें ध्यान रखने की बात यह है कि इलेक्ट्रिसिटी सेक्टर सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इलेक्ट्रिसिटी और रिफाइनरी, इलेक्ट्रिसिटी और रिफाइनरी, ठीक है, ये बहुत ज्यादा कंप्राइज करते हैं, बहुत ज्यादा वैल्यू रखते हैं इनमें, ठीक है क्या। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट न्यूज पे आ जाते हैं। इसके अंदर इतना ही था, ज्यादा पीएचडी नहीं करनी इस पे। न्यूज क्या थी? न्यूज ये थी कि R I I R D A I, insurance regulatory development board of India, I R D A I, IRDAI, ये बना था, was formed due to the recommendation of, किसके रिकमेंडेशन, किस कमेटी के रिकमेंडेशन पे R I R D A I, insurance regulatory development board of India की स्थापना हुई थी। कौन सी कमेटी थी जिसने ऐसा बोला था कि I R D A I insurance sector जो बीमा क्षेत्र है उसके लिए एक रेगुलेटर नियामक बनाना चाहिए? क्या नंदन नीलेकनी कमेटी थी, नरसिम्हन कमेटी थी, क्या मल्होत्रा कमेटी थी या रंगराजन कमेटी थी? जल्दी से बताइए इनमें से कौन सी कमेटी ने कहा था कि insurance regulatory development board of India IRDAI का गठन किया जाना चाहिए? जल्दी बताएं, फटाफट बताएं, किसने कहा था, किस कमेटी ने कहा था कि आईआरडीएआई का गठन किया जाना चाहिए? जल्दी बताइए, कौन कहता है आईआरडीएआई का गठन किया जाना चाहिए? बी और सी और ए और बी, ए और डी भी बता दो कोई, सारे हो जाएंगे भाई। चलिए हम बताते हैं आपको फटाफट, देखते चलिए भाई, याद रखना इस चीज को। नंदन नीलेकनी कमेटी देखिए सबसे पहले डिजिटल पेमेंट से जुड़ी हुई थी। किससे? Digital payments. भाई आप लोग पेटीएम, यूपीआई ये सब यूज करते हैं, पेटीएम कर देते हैं स्कैन करके, गूगल पे कर देते हैं, तो उन सब को बढ़ावा देने के लिए, डिजिटल पेमेंट्स को प्रमोट करने के लिए सरकार ने नंदन नीलेकनी कमेटी बनाई थी। डीमोनेटाइजेशन जब हुआ था ना, विमुद्रीकरण 2008 में बड़ा भीषण विमुद्रीकरण हुआ था, उस विमुद्रीकरण या डीमोनेटाइजेशन के समय पे एक कमेटी बनी थी, नंदन नीलेकनी कमेटी। किससे जुड़ी हुई है? डिजिटल पेमेंट से जुड़ी हुई है। दूसरी आती है नरसिम्हन कमेटी। अब नरसिम्हन कमेटी तो मेरे ख्याल से शायद ही कोई होगा जो नहीं जानता होगा, अगर नहीं सुना है तो दुख की बात है, ठीक है। नरसिम्हन कमेटी, नरसिम्हन कमेटी जो है किससे जुड़ी हुई है? आरबीआई ने बनाई थी नरसिम्हन कमेटी। दो नरसिम्हन कमेटी बनी थी, एक तो नरसिम्हन कमेटी फर्स्ट बनी थी, ठीक है, और एक बनी थी नरसिम्हन कमेटी सेकंड। ये मेनली आरबीआई में रिफॉर्म्स को लेकर के थी कि आरबीआई में क्या-क्या रिफॉर्म किए जाने चाहिए। नरसिम्हन कमेटी फर्स्ट जो बनी थी वो 1992 में बनी थी, जब लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन एंड ग्लोबलाइजेशन जब हुआ था तब 1992 के अंदर जो है वो बनी थी नरसिम्हन कमेटी वन। और नरसिम्हन कमेटी टू कब बनी थी? नरसिम्हन कमेटी टू बनी थी 1998, 1998 के अंदर, ठीक है क्या भाई? उन्नीस सौ अट्ठानवे में बनती है नरसिम्हन कमेटी टू। नरसिम्हन कमेटी वन किससे बन, कब बनती है? 1992 में। किससे जुड़ी हुई है? आरबीआई से जुड़ी हुई, ठीक है, क्लियर है। तो मल्होत्रा कमेटी, मल्होत्रा कमेटी थी जिसने IRDAI, insurance regulatory development board या अथॉरिटी ऑफ इंडिया, बोर्ड नहीं है अथॉरिटी है, अथॉरिटी ऑफ इंडिया, ठीक है, अथॉरिटी ऑफ इंडिया का गठन करवाया था। किसने? मल्होत्रा कमेटी के रिकमेंडेशन पे हुआ था। यह है आंसर। तो रंगराजन कमेटी किससे जुड़ी हुई है? तो रंगराजन कमेटी जो है पॉवर्टी, गरीबी से जुड़ी हुई है। किससे जुड़ी हुई है? गरीबी से जुड़ी हुई है रंगराजन कमेटी। ठीक है, क्या क्लियर है कौन सी कमेटी किससे जुड़ी हुई है? चलिए आगे बढ़ेंगे और देखेंगे कि आईआरडीएआई से जुड़ी हुई क्या न्यूज थी। तो न्यूज तो कुछ ऐसी थी कि आईआरडीएआई ने एक टास्क फोर्स बनाया था। क्या बनाया था? टास्क फोर्स बनाया था। इंश्योरर्स और री इंश्योरर्स के बीच में जो विवाद हो गया था उससे निपटने के लिए एक टास्क फोर्स बनाया। किसने बनाया? Insurance regulatory, insurance, insurance and regulatory development authority of India. ये पता नहीं कैसे गलत लिखा हुआ, insurance regulatory development authority of India. ठीक है, अब सही है। IRDAI, insurance regulatory development authority of India, full form important है, याद रखिएगा। इसने एक टास्क फोर्स बनाई थी। इंश्योरर जो बीमा करते हैं और दोबारा से बीमा करते हैं उनके बीच में कुछ डिस्प्यूट विवाद हो गया था, उसके लिए कमेटी बनाई थी। खैर इतना हमारे काम का नहीं, हमारे काम का था IRDAI, insurance regulatory development authority of India. Hindi में इसको कहते हैं भारतीय बीमा विनियामक और विकास प्राधिकरण। क्या कहते हैं? भारतीय बीमा विनियामक और विकास प्राधिकरण। कब बनी थी? 1999 में, 1999 में बनी थी मल्होत्रा कमेटी के रिकमेंडेशन पे। मल्होत्रा कमेटी ने रिकमेंड किया था कि इसका गठन किया जाना चाहिए। ठीक है, इसके हेडक्वार्टर्स कहाँ हैं भाई? तो इसके हेडक्वार्टर्स हैदराबाद तेलंगाना में है। ठीक है, ज्यादातर के दिल्ली, मुंबई, कोलकाता में मिलेंगे, लेकिन इसके कहाँ पे है? हैदराबाद तेलंगाना में, याद रखिएगा इस बात को। और इसके चेयरमैन कौन है? अभी इसके चेयरमैन है वो है देबाशीष पंडा। नाम याद रखिएगा, चेयरमैन कौन है? देबाशीष पंडा हैं फिलहाल। ठीक है, क्या क्लियर है इतना? IRDAI, insurance regulatory development authority of India, भारतीय बीमा विनियामक और विकास प्राधिकरण के बारे में। चलिए आगे बढ़ेंगे फटाफट। और एक और न्यूज इकोनॉमी से जुड़ी हुई, किससे जुड़ी हुई है? इकोनॉमी से जुड़ी हुई न्यूज है। न्यूज क्या कहती है? न्यूज ये कहती है कि नोमुरा नाम की एक संस्था है, नामुराद नहीं है, नोमुरा है। नोमुरा नाम की एक ऑर्गेनाइजेशन है, उसने इंडिया की जीडीपी फोरकास्ट करी है कि इंडिया की जीडीपी कितनी होगी, कब? 2023 में। क्या? सकल घरेलू उत्पाद, सकल घरेलू उत्पाद क्या होता है भाई सकल घरेलू उत्पाद? जब तक हम बताते हैं आप बताइए जीडीपी क्या है, सकल घरेलू उत्पाद क्या है? हाँ जी, देवाशीष पंडा है।
जल्दी से आप बताइए सकल घरेलू उत्पाद या जीडीपी क्या होती है। तो नोमुरा जो है वो इंडिया की जीडीपी को कम करके बता रही है। पहले इसने बताया था 5.4% रहेगी, 5.4% रहेगी, अब कहती है कि 4.7, चार दशमलव सात प्रतिशत रहेगी। कब? 2023 में, ऐसा नोमुरा कहती है। नोमुरा एक ऐसी, एक तरह से कर लो इन्वेस्टमेंट बैंकर्स हैं ये लोग, ठीक है, बैंकर्स हैं जो कि जीडीपी भी बताते हैं किस कंट्री की कितनी रहेगी, ठीक है। जीडीपी क्या होती है जल्दी, सकल घरेलू उत्पाद क्या होता है बताइए। अरे ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट तो हमें भी पता है क्या होता है। द वैल्यू ऑफ, क्या है ये वैल्यू ऑफ, यहां लिखते हैं जीडीपी के बारे में, gross domestic product, value of all final goods and goods, all final goods and services, the value of all final goods and services produced within a territory in a financial year. हाँ, फाइनेंशियल या फिक्स्ड टाइम कह लो, एक फिक्स समय में या एक साल में एक टेरिटरी में, यानी कि एक कंट्री में, जिस एक सीमा में कितना फाइनल गुड्स और सर्विसेज का उत्पादन होता है, कितने सामान का, फाइनल सामान का उत्पादन होता है, उसकी वैल्यू क्या होती है, ये क्या बताती है? जीडीपी, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट बताता है। सकल घरेलू उत्पाद क्या बताता है कि वैल्यू क्या है फाइनल गुड्स और सर्विसेज की, जो कि एक टेरिटरी में एक साल, एक साल में उत्पादित होते हैं। ये क्या है भैया? जीडीपी है आपका, ठीक है। नोमुरा ने पहले 5.4 बताई थी, अब 4.7 कह दी। क्यों? क्योंकि उसको ऐसा लग रहा है इंडियन इकोनॉमी रिसेशन में जा रही है, इंडियन इकोनॉमी नीचे जा रही है, ठीक है। हाँ, गुड्स एंड सर्विस नहीं, फाइनल गुड एंड सर्विस बोलिएगा। अब देखिए बाकी दूसरी ऑर्गेनाइजेशन भी है जिसने 2023 के लिए जीडीपी फॉरकास्ट करी है कि इंडिया की जीडीपी कितनी रहेगी, या दूसरी ऑर्गेनाइजेशंस ने भी बताया है। किस किस ने बनाया है? एक मॉर्गन स्टैनली नाम की ऑर्गेनाइजेशन है जो कहती है 7.6 रहेगी, सात, सात दशमलव छह प्रतिशत रहेगी मॉर्गन स्टैनली के हिसाब से। एक है एस एंड पी, पूरा नाम है स्टैंडर्ड एंड पुअर। क्या नाम है? स्टैंडर्ड एंड पुअर नाम है।
Standard and Poor. Standard and Poor organisation क्या कहती है, कितनी रहेगी? 7.3, 7.3% रहेगी। वर्ल्ड बैंक क्या कहता है? 7.5%। ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है कि वर्ल्ड बैंक क्या कहता है। और 6.9%, 6.9% रहेगी। ये कौन कहता है? ओईसीडी कहता है। ठीक है, तो अलग-अलग ऑर्गेनाइजेशन ने बताया कि इंडिया का सकल घरेलू उत्पाद, इंडिया का ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, इंडिया का जीडीपी 2023 के लिए मॉर्गन स्टैनली के हिसाब से 7.6, स्टैंडर्ड एंड पुअर के हिसाब से 7.3, वर्ल्ड बैंक बहुत इंपॉर्टेंट क्या कहता है 7.5, ओईसीडी क्या कहती है 6.9। फिगर्स याद रखिएगा, ठीक है, कम से कम वर्ल्ड बैंक का तो याद ही रखिए कि वर्ल्ड बैंक क्या कहता है। चलिए आगे बढ़ेंगे फटाफट से और देखेंगे अगली न्यूज, एग्रीमेंट्स एंड एमओयूज। ठीक है, क्या क्या साझेदारियाँ हुई हैं देख लेते हैं भैया। तो साझेदारियों में सबसे पहले बात आती है कि साझेदारी करी है, एमओयू किया है किसने? इंडिया एंड मेडागास्कर ने। किसने किया है? इंडिया ने, और मेडागास्कर नाम की एक कंट्री है उसने किया है। किसके लिए क्या कहा है कि पैन अफ्रीकन, पूरे अफ्रीका के अंदर एक ई नेटवर्क प्रोजेक्ट लगाया जाएगा, लगभग एक, ठीक है, नेटवर्किंग का प्रोजेक्ट लगाया जाएगा। और क्या लगाया जाएगा? ई वी बी ए बी, जिसको ई विद्या भारती कहते हैं, और ई आरोग्य भारती। खैर ये कुछ ज्यादा हो जाएँगी चीजें, ठीक है, कि विद्या भारती क्या है, आरोग्य भारती क्या है, आप बस इतना ध्यान रख लीजिए। किसके, किससे जुड़ी हुई है ये? टेली मेडिसिन से। एक तो किससे जुड़ी हुई है? टेली मेडिसिन से, यानी दवाइयों के क्षेत्र में कैसी दवाइयाँ जो ऑनलाइन मिलेंगी, और टेली एजुकेशन, कैसी शिक्षा जो ऑनलाइन या टेलीफोन के माध्यम से प्रोवाइड की जाएगी। इन दोनों क्षेत्र में क्या साइन किया है? एमओयू साइन किया है। किस किस ने साइन किया है? इंडिया ने और मेडागास्कर ने साइन किया है। प्रोजेक्ट का नाम क्या है? ई वी बी ए बी, या इसको कहें ई विद्या भारती और ई आरोग्य भारती। क्या नाम है? ई विद्या भारती, ई आरोग्य भारती। विद्या भारती समझ में आ रहा है, विद्या भारती जुड़ा हुआ होगा एजुकेशन या शिक्षा क्षेत्र से, आरोग्य भारती दवाइयों से या हेल्थ के सेक्टर से जुड़ा हुआ है। ठीक है, अब ये वर्ल्ड मैप है, अगर आपको थोड़ा बहुत दिख रहा हो तो लगभग समझ में तो आ ही रहा है वर्ल्ड मैप। मैं बॉर्डर्स थोड़ी सी सी क्लियर कर देता हूं। बॉर्डर्स कुछ ऐसी है कि यहाँ पे है आपका अफ्रीका, ठीक है, ये है अफ्रीका और ये है एशिया। ये इंडिया का पार्ट हो गया, ये दूसरी जगह हो गई, ये एशिया है। यहाँ पे एक कंट्री है, ये जो लाल रंग की आपको दिखाई दे रहा है, ये है मेडागास्कर। क्या है?
मेडागास्कर, ये है जी मेडागास्कर, ठीक है क्या? अब तो ब्लैक हो गया। ये मेडागास्कर है, किसमें पड़ता है? इंडियन ओशियन है ना, यहाँ इंडियन ओशियन, हिंद महासागर के अंदर मेडागास्कर पड़ता है। जो अफ्रीका है उसके किस तरफ है? पूर्व की तरफ, दक्षिण पूर्व की तरफ है। क्या है? मेडागास्कर है। क्लियर है? वर्ल्ड मैप से क्लियर हो रहा होगा, चीज समझ में आ रही होगी आपको। क्लियर है तो बता दीजिए जरा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे। साइंस एंड टेक्नोलॉजी, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी से जुड़ी हुई चीजें, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी से जुड़ी हुई चीजें देख लेते हैं फटाफट से भाई। पहली न्यूज क्या कहती है? पहली न्यूज ये कहती है कि DGC, DCGI, drug controller general of India ने मंजूरी दे दी है। नॉड का मतलब था मंजूरी देना, मंजूरी दे दी है किसको? सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया। क्या नाम है? एक कंपनी है जिसका नाम है सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया, जो कि पुणे में है। इसने सर्विकल कैंसर के लिए एक वैक्सीन बनाई है। सर्विकल कैंसर बहुत ज्यादा खतरनाक किस्म का कैंसर होता है, हालांकि इससे बचा जा सकता है, लेकिन सबसे ज्यादा किस्म वुमेन में ही होगा, औरतों में ही होगा सर्विकल कैंसर। बचा इससे जा सकता है, लेकिन क्योंकि इसकी एक अच्छी वैक्सीन अवेलेबल नहीं है, इसलिए सर्विकल कैंसर की वजह से हर आठ मिनट के अंदर एक लेडी की, एक वुमन की मृत्यु हो जाती है। इसलिए भारत के अंदर बर्डन कुछ ज्यादा है सर्विकल कैंसर का। सर्विकल कैंसर के लिए क्या बनाई है? वैक्सीन बनाई है। किसने बनाई है? सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने बनाई है। वैक्सीन का नाम है सर्वैक। सर्वैक इंडिया की पहली quadrivalent human papilloma virus vaccine है। किसने बनाई है? वैक्सीन है ये, ठीक है, वैक्सीन का नाम है ये। सर्वैक बनाने वाला है सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया, जो कि पुणे में है। इसको drug controller general of India जो है ना, इसने मार्केट में ले जाने के लिए हाँ कर दी है, इसने मार्केट में ले जाने की मंजूरी दे दी है। ठीक है, क्लियर है। चलिए आगे बढ़ेंगे। पर्सनैलिटीज इन न्यूज। अब न्यूज में कौन कौन सी पर्सनैलिटीज थी आज की खबरों में, वो देख लेते हैं। सबसे पहले नाम आता है माइकल क्रैमर का, प्रोफेसर माइकल क्रैमर। आज से दो साल पहले बहुत ज्यादा थे खबरों में, फिलहाल ये क्या है, भारत घूमने आए हुए हैं, इसलिए खबरों में आ गए हैं दोबारा से। इनको नोबेल प्राइज मिला था इकोनॉमिक्स का, ठीक है, अर्थशास्त्र का नोबेल प्राइज इनको मिल रखा है। किसके साथ साथ मिल रखा है? अभिजीत बनर्जी और एस्चर डुफ्लो जो हैं, एस्टर डुफ्लो और अभिजीत बनर्जी के साथ मिलके इनको नोबेल प्राइज मिला था अर्थशास्त्र का, इकोनॉमिक्स का। कब मिला था? 2019 में। बताया ना, दो साल पहले 2019 में इनको नोबेल प्राइज मिला था इकोनॉमिक्स में, अर्थशास्त्र का नोबेल इनको मिला था। ठीक है, किसके लिए मिला था? इन्होंने एक्सपेरिमेंटल अप्रोच अपनाई थी पॉवर्टी के लिए। जो दुनिया में गरीबी बहुत ज्यादा बढ़ गई है उसको कम करने के लिए इन्होंने एक नोवल अप्रोच, एक नया तरीका अपनाया था जिसका नाम था रैंडमाइज्ड कंट्रोल ट्रायल्स, आरसीटी। ठीक है, एक जगह चुन लेते थे और वहां पे ट्रायल करते थे कि कितने लोग गरीब हैं तो कितने लोगों को पैसा दे दिया जाएगा तो अपने गरीबी को कम करेंगे वगैरह वगैरह। दो तीन तरीके के एक्सपेरिमेंट इन्होंने किए थे जिससे कि गरीबी के निवारण में मदद मिल सके, इसलिए इनको नोबेल प्राइज दिया गया था इकोनॉमिक्स का 2019 में अभिजीत बनर्जी और एस्टर डुफ्लो के साथ। ठीक है, चले आगे बढ़ेंगे। अगली न्यूज है Order of the Rising Sun Award. क्या नाम है? Order of the Rising Sun Award किसको दिया गया है? नारायणन कुमार को दिया गया है। किसको दिया गया है भाई? नारायणन कुमार को दिया गया है, जो कि वाइस चेयरमैन है सनमार ग्रुप के। कहां के वाइस चेयरमैन है? सनमार ग्रुप के। और government of Japan, government of Japan, जो जापान की सरकार है, उन्होंने इनको दिया है Order of the Rising Sun Award. अब ये अवार्ड किस लिए दिया जाता है या किस लिए दिया गया इनको? क्योंकि इन्होंने भारत जापान जो संबंध है, किस तरीके के संबंध, आर्थिक संबंध है, उनको बहुत सुदृढ़ बनाया है, उनको रोबस्ट बनाया है, उनको स्ट्रेंथन किया है, इसलिए Order of the Rising Sun Award दिया गया नारायणन कुमार, जो कि वाइस चेयरमैन है सनमार ग्रुप के। ठीक है क्या? चलिए आगे बढ़ेंगे, देखेंगे और क्या क्या है, फटाफट से देख लेते हैं। बांग्लादेश के high commissioner to India, Bangladesh ने नया हाई कमिश्नर भेजा है इंडिया के लिए। उनके नाम, उनका नाम क्या है? मोहम्मद मुस्तफिजुर रहमान। क्या नाम है? मोहम्मद मुस्तफिजुर रहमान। तो इससे जुड़ी हुई खबर हमको, खबर तो हमको देखने को मिल गई, लेकिन सवाल किस तरह से आ सकता है? सवाल बांग्लादेश पे भी आ सकता है। तो बांग्लादेश को देख लेते हैं भाई। ये रहा बांग्लादेश, ठीक है। जो लॉन्गेस्ट बॉर्डर जो है ना इंडिया की, वो बांग्लादेश से मिलती है, ठीक है। बांग्लादेश से longest border, longest border of India किस देश के साथ है? बांग्लादेश के साथ है। चाइना के साथ भी नहीं है, पाकिस्तान के साथ भी नहीं है, बांग्लादेश के साथ है।
ठीक है, पहली इंपॉर्टेंट बात तो ये। दूसरी इंपॉर्टेंट बात क्या? दूसरी इंपॉर्टेंट बात ये कि ये वाला जो हिस्सा है ये पूरा का पूरा बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा है, क्योंकि ये हिस्सा क्या बनाता है? ये हिस्सा बनाता है जी आपका डेल्टा। कौन सा डेल्टा? Ganga delta. गंगा डेल्टा बनाता है ये वाला हिस्सा, ठीक है क्या? और यहीं पे गंगा डेल्टा पे बनते हैं दुनिया के सबसे बड़े मैंग्रोव्स या दुनिया के सबसे ज्यादा फैले हुए मैंग्रोव्स। क्या नाम है? सुंदरबंस। सुंदरबंस जो हैं इसी गंगा डेल्टा पे हैं। तो ये कुछ बेसिक्स थी किससे जुड़ी हुई? बांग्लादेश से जुड़ी हुई, ठीक है क्या जी? चलिए आगे बढ़ेंगे। खेल स्पोर्ट्स से जुड़ी हुई कौन कौन सी न्यूज है फटाफट देख लेते हैं, ज्यादा न्यूज नहीं है, दो ही न्यूज है। पहली न्यूज तो क्या कहती है? पहली न्यूज कहती है कि सूर्य शेखर गांगुली, क्या नाम है? सूर्य शेखर गांगुली को, सूर्य शेखर गांगुली जीत गए हैं। क्या जीत गए हैं? Fischer random event. Fischer random event किससे जुड़ा हुआ है ये? Fifty fifth Basel chess festival. Chess शतरंज का एक फेस्टिवल हुआ था जिसमें इवेंट हुआ था फिशर रैंडम इवेंट, और ये फिशर रैंडम इवेंट जीत गए हैं। कौन जीत गए हैं? ये जीत गए हैं, ये साहब जीत गए हैं। नाम क्या है? सूर्य शेखर गांगुली। यानी कि कुल मिलाकर सूर्य शेखर गांगुली जी जो हैं वो किसके? शतरंज के खिलाड़ी, ठीक है। इंडियन ग्रैंड मास्टर रह चुके हैं ये, ठीक है। जीत गए थे इस इवेंट को किसके साथ? एस पी सेथुरमन, जिन्होंने इनका साथ दिया था, उनके साथ जीते थे। ये जो बेल नामक जो जगह है जिसका नाम है बेल, ये बेल स्विट्जरलैंड में है। पीने वाली बेल नहीं है ये, ये बेल कहां पे है? स्विट्जरलैंड में, ठीक है। याद रखिएगा इस बात को, बेल कहां है? स्विट्जरलैंड में है। Good evening Dolly Singh ji. चलिए आगे बढ़ेंगे और अगली खबर देखेंगे। अगली खबर क्या है? अगली खबर भी स्पोर्ट्स की न्यूज है। वही स्पोर्ट्स की न्यूज ये कहती है कि गिजॉन चेस मास्टर्स टाइटल, इसको वैसे गियोन पढ़ा जाएगा, जे साइलेंट है। गियोन चेस मास्टर्स टाइटल, गियोन चेस मास्टर्स का खिताब किसने जीता है? ग्रैंड मास्टर डी गुकेश ने जीता है। ग्रैंड मास्टर डी गुकेश ने जीता है। काफी कम उम्र है इनकी, सोलह साल के ही है ग्रैंड मास्टर जी गुकेश, जिन्होंने क्या जीता है? गियोन चेस मास्टर्स का खिताब इन्होंने अपने नाम किया है, ठीक है। चलिए जी, तो इतनी ही थी जी हमारी आज की क्लास। आज की क्लास में बहुत सारी न्यूज, बहुत सारी खबरें, बहुत सारी बुलेटिन्स हमने कवर की, हमको पढ़ने को मिली। उम्मीद करते हैं आप याद रखेंगे, नहीं याद रखेंगे तो हम आपको बीच-बीच में क्वेश्चंस के थ्रू याद करवाते रहेंगे।
दो बजे वाली ज्योग्राफी की क्लासेस, जो दो बजे वाली ज्योग्राफी क्लासेस अभी नहीं हो पा रही हैं क्योंकि ऑफलाइन क्लासेस लग रही हैं, ठीक है। चलिए, अगर आप ऑफलाइन क्लासेस ज्वाइन कर सकते हैं तो आप ऑफलाइन क्लासेस ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। अब जी आज के लिए था बस इतना ही, आपसे मुलाकात होगी अब मंडे को। कब मिलेंगे? मंडे को मिलेंगे, तो मंडे को जरूर आए। कब आए मंडे को? मंडे को आए पांच बजे शाम को, शाम को पांच बजे आए। अगर थोड़ा सा लेट हो जाते हैं तो इंतजार कर लीजिए, या तो तकनीकी खामियों की वजह से लेट हो जाएंगे या बारिश वगैरह कुछ होगी, वही कारण हो सकता है, वरना हम टाइम पे क्लास आपकी लेते हैं। आप टाइम पे आए, हमें ज्वाइन करें, हमें बड़ी खुशी होगी। Nice explanation, thank you so much. अच्छा, ज्योग्राफी क्लासेस को देखते हैं जी, डॉली सिंह जी ज्योग्राफी क्लासेस देखते हैं, ठीक है। Shyama Shri ji thank you, bye. Shilpa ji bye. चलिए, थैंक यू सो मच आप सभी को, जय हिंद एंड जय भारत, बाय बाय।